अभी 11th की सेक्शन क्लास थी, it was difficult to teach them, but 12th is more sober, um, and I can teach more to 12th. But इसका मतलब ये नहीं कि 12th सीख सकते हैं ज़्यादा। Learning is not equal to teaching. Learning is never equal to teaching. आप अगर ये समझ जाएँ, ये एक सेंटेंस, जब कोई सेंटेंस दिमाग में जाता है तो वो दिमाग में खाली सेंटेंस नहीं जाता, वर्ड्स नहीं जाते, उसके साथ एसोसिएटेड एनर्जी जाती है, और वो एनर्जी अपने आप में धीमे धीमे पर अंदर घुस जा, ब्रेन की टिश्यूज बनती है, और जो ब्रेन की टिश्यूज बनती है वो और थॉट्स को और एनर्जीज को वहीं डायरेक्ट करती है। अगर आपको ये मैं बता दूँ, बेटा जो मैं सिखा रहा हूँ आप उसको बिल्कुल नहीं सीख सकते, तो अगली बार जो सेंटेंस में कुछ और बोलूँगा तो इसी थॉट में से जाएगा जो सर कह रहे हैं मैं सीख नहीं सकता, इसका मतलब बहुत मुश्किल है, इसका मतलब तो बहुत ही मुश्किल है, तो हो सकता है शायद मैं सीख नहीं सकता, and then you will not be able to understand what I am saying. लेकिन अगर मैं उसी चीज को बोलूं, अरे बहुत ही आसान है, आप लोग तो बहुत इंटेलिजेंट हैं और आप लोग आराम से सीख सकते हैं, then that thought will help the next thought to be learned. तो आज जो मैं आपको बताना चाहता हूं, I want to extend the thought that learning is not equal to teaching. And जहाँ पर आप आए हैं, institutions, these are teaching institutions, they should have been learning institutions. Learning is not equal to teaching. इस चीज को मैं एक्सटेंड करके और गहराई में जाना चाहता हूँ आज, क्योंकि आप सब लोग टीचिंग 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 या टॉट टॉट कराते कराते आप लोगों का माइंड अब एक तरह की पैसिविटी में आ गया है। पैसिविटी समझते हैं? पैसिविटी मतलब अब जब पढ़ाया जाएगा तो पढ़ेंगे। अब और एक तरफ तो आप वेट करते हैं, सो एक तरफ तो आपके अंदर में पैसिविटी आती है कि यहाँ पर पढ़ाया जाएगा हमको, और वहीं पर टीचर्स के ऊपर स्ट्रेस आता है। जैसे teachers have to become more stressful because they are the people like labourers. रोज इकट्ठा करके सर पे कुछ बोझ ला करके आपके ऊपर फेंकना है, हम लोगों को आपको ढेर सारी चीज पढ़ानी है, इररिस्पेक्टिव आप पढ़ना चाहते हैं कि नहीं पढ़ना चाहते हैं, इररिस्पेक्टिव आप उसके अभी काबिल हैं कि नहीं काबिल हैं। बिकॉज जैसे इस क्लास में अभी अभी एक बच्चा नहीं आ रहा था ना, he just left, so you said कोई बात नहीं, नहीं आना है तो मत आओ। He basically doesn't want to learn, but हमारी जिम्मेदारी टीचर्स की तरह उसको पकड़ करके उसके दिमाग में वो चीज ठूसनी है।
Why do you think education is really important? मुझे पाँच लोग सोच समझ करके आंसर दें। एक, पढ़ाई लिखाई क्यों जरूरी है
आगे बढ़ने के लिए।
आगे बढ़ने के लिए? इससे अलग कोई आंसर देना आप। कुछ बनने के लिए, आप
एजुकेटेड
टाई पहनने के लिए, एजुकेटेड होने के लिए, हाँ टाई पहनने के लिए, वेल क्लास्ड होने के लिए।
वेल क्लास
देखिए, हाँ यस, अपनी पहचान पाने के लिए, प्रीफेक्ट, यस, knowledge बढ़ाने के लिए। ये सब किताबी चीजें हैं। प्रैक्टिकल चीज पता है क्यों आप पैसा <clears throat> पैसा क्यों? Education is actually not very important if you know how to learn. It's a big scam. एक इंडस्ट्री है, मोबाइल इंडस्ट्री या कंप्यूटर की इंडस्ट्री, उसमें अगर एक साल में एक लाख कंप्यूटर बनते हैं और उसमें से खाली पाँच हजार कंप्यूटर काम करते हैं, तो इज इट अ स्कैम? और बाकी कंप्यूटर काम नहीं करते, तीन महीने के अंदर खराब हो जाते हैं, या स्कैम नहीं है? लेकिन वो अच्छी कंपनी मानी जाएगी कि नहीं मानी जाएगी? बेकार कंपनी मानी जाएगी। लेकिन स्कूल में ऐसा होता है, स्कूल में एक लाख बच्चे अगर साल में निकलते हैं तो उसमें से खाली पाँच छह हजार बच्चे होते हैं जो टॉपर माने जाते हैं और बाकी सब बच्चे बेवकूफ माने जाते हैं। और टॉपर्स का भी कुछ गारंटी नहीं है कि वो क्या कर पाएँगे। मेरा एक कजन है, he got first rank in school, then he was very focused on getting into AIIMS, he cleared PMT and he got rank of around 183 और समथिंग। तो एम्स में एडमिशन नहीं मिला, he got the admission into second best college in Asia, मतलब in India. AIIMS is suppose to be first, second में मिला, but he went into depression कि मुझे एम्स क्यों नहीं मिला, मेरा तो सपना एम्स था। And he went into so much of depression, फिर उसकी दवाइयाँ चली तीन साल तक के लिए, और करते करते अब ही हैज पास्ड एमबीबीएस। और अब उसकी हालत यह है कि भैया अगर अच्छी जॉब नहीं मिली तो उसको मिलेगी अच्छी जॉब? नहीं मिलेगी। एमबीबीएस को जॉब अच्छी मिलेगी? आपको बोलना चाहिए सर हमको पता नहीं, हम तो एमबीबीएस है नहीं, आपको मालूम होगा, आपको भी पता नहीं है, लेकिन आपको एक अंदाजा होगा। जब मैं एमबीबीएस के पहले था, एमबीबीएस में था, मुझे लगता था यार एमबीबीएस क्रॉस करते ही कम से कम एक लाख रुपए की तो सैलरी मिलेगी मिलेगी। और पहली जॉब जो मुझे मिली थी, मिली थी आठ हजार रुपए की, आठ हजार रुपए महीने की।
हमारे ढेर सारे अंदाजे हैं। <clears throat> It's I call it as scam because ऐसा फंगस होता है ना, फंगस वो ग्रो होते जाता है, ग्रो होते जाता है। ऐसे education सिस्टम बनाया था किसी खास पर्पस के लिए, लेकिन अब वो फंगस की तरह अपने आप ही कुछ भी ग्रो बनते जा रहा है। आप <clears throat> स्कूल में लेट आए तो आपको बैड रिमार्क, बैड रिमार्क घर पे गया तो वहां पर बैड रिमार्क पापा मम्मी देते हैं, वो डांट खाते हैं तो एक घंटे दिमाग खराब रहता है। फिर आप उस स्ट्रेस को हल्का करने के लिए अपने फ्रेंड को एसएमएस कर रहे हैं किताब खोल के, तो किताब खोल के एसएमएस कर रहे हैं तो उसके लिए और डांट पड़ती है, अच्छा यही तुम्हारी हालत है। It becomes a vicious circle जिसमें आप you are trying to be taught but nobody is able to teach you anything. लेकिन at the same time you are learning many things. Facebook करना सीख रहे हैं <clears throat> आप, सोशली uh, समझ पा रहे हैं कि कौन ज्यादा अच्छा आदमी है, कौन खराब आदमी है, किसके साथ दोस्ती करनी है, किसके साथ दोस्ती नहीं करनी है। ऐसी ढेर सारी चीजें आप सीख रहे हैं। ये चीजें मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं आपको कैसे पढ़ाऊं और ये पढ़ाने लायक है कि नहीं। बट सडनली फिर मेरे पास आ गए भगवान, भगवान विष्णु का अवतार आ गए। I call him as really Vishnu का अवतार because he has tried to convey something very difficult but in a very simple language. जो मैं आपको पढ़ाऊंगा अगले चार पांच छह दस पंद्रह बीस दिन सेशंस तक, इसका नाम है, क्या नाम है? एंटी फ्रेजाइल। आपको कैसे पता? लिखा है। फ्रेजाइल मतलब delicate, something that is breakable. Fragile का उल्टा क्या होगा हिंदी में? हिंदी में, हिंदी में मजबूत। हाँ, ऐसा <clears throat> होता है। But anti fragile doesn't mean tough. Anti fragile मतलब something that will not only not break but it will become more powerful if you give चोट और स्ट्रेस। तो हमने लास्ट टाइम एग्जांपल दिया था कि अगर आपका फोन एंटी फ्रेजाइल है तो जितनी बार जमीन पे गिरेगा उतनी बार वो और स्ट्रांग होते जाएगा। हम लोग अभी मजाक मजाक में बोल रहे थे हर बार नीचे गिरेगा तो सौ रुपए का रिचार्ज हो जाएगा। And <clears throat> the magical thing about anti fragility is not everything is anti-fragile, but few important things are anti-fragile, and each one of us has that thing. And one of that thing is our brain or mind. Our minds are anti-fragile. We don't know this, इसलिए हम चोट से, धक्के से, परेशानियों से बचते हैं। और हमको ये पता नहीं है, इसलिए जब हमको परेशानियां होती हैं तो हम बैठकर रोते हैं। We don't actually see the benefit that we get from that.
जैसे आप बोर होते हैं, जब आप बोर होते हैं तो आपका मन यहाँ वहाँ भटकता है। अभी पिछली क्लास में तो मैंने फ्रीडम दे दी थी किसी बच्चे को जाना है खेलने के लिए, so he could not digest, so he said sir मैं जा सकता हूँ? I said please go. He was getting stressed. Boredom is a big stress. Boredom में पता है क्या होता है? आपके ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, बिकॉज एक एनर्जी आपके दिमाग में ठूसी जा रही है और <clears throat> वो पास नहीं हो रही है। Let's say I am talking about chemistry, और केमिस्ट्री का आपका बेसिक यहाँ पर क्लियर नहीं है। बेसिक क्लियर नहीं है मतलब क्या? वो बंदा बात कर रहा है organic chemistry, carbon, benzene ring, और बेंजीन रिंग जैसे आप वर्ड सुनते हैं आपके यहाँ पर उसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं बना हुआ है। नॉर्मली बेंजीन रिंग से आपके दिमाग में एक ऐसा हेक्सागोन बनना चाहिए, उसमें कहीं कहीं कार्बन होना चाहिए, दिख जाना चाहिए, बट वो चीज अगर आपके ब्रेन में नहीं है तो ये जो बाहर से बेंजीन रिंग की बात आ रही है ये यहीं रुक जाएगी। There is a fight between your not understanding and the energy that is coming from outside, और वो फाइट आपका एनर्जी ड्रेन करते जा रही है। और उस एनर्जी को ड्रेन को, थकने को खत्म करने के लिए आप यहाँ देखते हैं, वहाँ देखते हैं, या पेंसिल उठा करके पेंसिल के साथ खेलते हैं। That is called boredom. मैं अभी दो दिन पहले ऐसे सुबह सुबह चार बजे नींद खुली मेरी, किसी बात से मैं बहुत ज्यादा स्ट्रेस था, सो <clears throat> वो स्ट्रेसफुल थॉट्स मुझे एंगर दे रहे थे बहुत ज्यादा। मकान मालिक ने एक दिन, आ जाइए भाई साहब, <clears throat> हम घर पहुँचे छुट्टी मनाकर, मकान मालिक बोले सर आप अगले महीने मकान खाली कर दीजिए। गुस्सा आ गई बहुत जोर से, लेकिन मैं संयमी, अपने आप को समझा रहा हूँ, बुझा रहा हूँ, काउंसलर हूँ मैं, ठीक है कर देंगे खाली। मैं बाइक पे उठा बैठा, <clears throat> उस दिन छुट्टी थी मेरी, मैंने जाकर काशीनगर में खूब मकान खोजे, तो एक जगह दिखाई देगा टूलेट। मैंने जब बात की और उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल आ जाइए डॉक्टर साहब, तीन हजार रुपए तुरंत फेंके और उनको कहा मैं आज शिफ्ट कर रहा हूँ। नहीं नहीं आप बस आपने बोल दिया ना मैं शिफ्ट कर रहा हूँ। ये मकान उससे छोटा है और उतना अच्छा नहीं है, लेकिन नाक, इज्जत और गुस्सा, फिर खर्च कर दिया मैंने उसमें अपना वॉल यूनिट, मैंने यहाँ पर पचास हजार रुपए खर्च किए थे, वो सब उठा करके वहाँ भिजवा दिया, लगवा दिया। <clears throat> लेकिन बाद में रात को मैं और Rimpy बैठ के बात कर रहे थे, यार वो मकान अच्छा नहीं है यार, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज वहाँ मकान मालिक है, मकान मालिक जहाँ रहते हैं वो सास ससुर होते हैं आपके। चीज। फिर डिसाइड किया नहीं अब ऐसा करता हूँ अपना मकान बनवाएँगे। मैंने प्लॉट देखना शुरू कर दिया। काशीनगर में दो हजार ढाई हजार रुपए स्क्वायर फीट, दो कमरे का प्लॉट बनाना है तो बीस लाख रुपए का जमीन, <laughs> मेरी पूरी दो साल की कमाई बीस लाख रुपए नहीं है। फिर थोड़ा गुस्सा ठंडा हुआ, लेकिन डिस्टर्बेंस थी। तो उस रात को मुझे काफी डिस्टर्बेंस थी और मैं बैठ करके I was trying to focus to my three step breathing, तो उसमें ढेर सारे स्ट्रॉन्ग थॉट्स आ रहे थे।
कि मुझे क्या करना है, क्या नहीं करना है, मुझे इंस्टीट्यूशन बनाना है, सेंटर बनाना है, अपने घर को पहले प्लॉट बनाना है कि पहले मुझे अपना बिजनेस खड़ा करना है। और उसी समय एक लालच भी थी। मैं दो दिन पहले मिस्टर उमेश गौतम से मिलके आया था। Mister Umesh Gautam is the fastest and the youngest richest man I know I know. उन्होंने 12 साल की उम्र, 12 साल के पीरियड में बीकॉम और पीजी डिप्लोमा करने के बाद उस बंदे ने अपना खुद का यूनिवर्सिटी और बड़ा सा हॉस्पिटल बना दिया है। 15 एकड़ का स्कूल है आपका। उस बंदे ने 12 साल में, और इसको 30 साल लगे हैं यहां तक पहुंचने के लिए, उस बंदे ने 12 साल में 1000 एकड़ का इंस्टीट्यूशन खड़ा किया है। उसको देख करके तो मेरी ला-, और उसकी उम्र कितनी, मुझसे 5 साल या 10 साल बड़ी होगी। मैं गया, उनसे मिला मिला था, बहुत बहुत इन्फ्लुएंस होके आ गया था। And I gave him some proposal and he said yes please come, we'll do something together. तो वो लालच एक तरफ, एक तरफ मकान मालिक का गुस्सा, एक तरफ अपना मकान बनाने का एक, एक इच्छा, और एक तरफ भाई छोटा बेटा है, वो भी उसके लिए भी कुछ कुछ सोचना है। तो ढेर सारी चीजें पुल पुश कर रही थी। सुबह 4 बजे उठ करके मैं मेडिटेशन करने की कोशिश कर रहा था, 3 स्टेप बोलते हैं उसको हम लोग, आधे घंटे 1 घंटे, but I could not do the normal routine meditation जो जिसमें मैं घुस जाता हूं, then I go into some sort of trance, वो मैं नहीं जा पा रहा था। आई वोक अप, बट <clears throat> उससे कुछ फायदा हुआ। ये मैं स्ट्रेस बता रहा हूं, this is a stress to your mind. When your mind experiences lots of stress and doesn't give up, normally हम गिव अप कर देते हैं। कैसे? मम्मी मैं कुछ नहीं कर सकता, छोड़ो, बीकॉम मेरे पढ़ाई बस की बात नहीं है तो मैं छोड़ रहा हूं, या आईआईटी की तैयारी मैं नहीं करूंगा। But this is a stress which I want to take. सुबह फिर जब उठे, फिर Rimpy spoke to someone, some of her friend, and they said why don't you try that house, वो काफी अच्छा घर है, आप उनका घर देख के आओ। और हमने यहां पर एडवांस दे दिए हैं। शाम को देखने गए मकान, <clears throat> मकान बहुत बढ़िया था। They got a beautiful garden outside, green grass. Disturb हो रहा है, बोर हो रहा है ना, सॉरी यार। You want to go, like you want to go? नहीं, टेक द स्ट्रेस प्लीज यार, please. I am purposefully bringing stories because with stories things go into the brain easily. Theory अगर मैं पढ़ाना शुरू कर दूंगा आपको बहुत बोर हो जाएंगे यार, ठीक है। <clears throat> She went, she said we saw the house, it was a beautiful house, and हमने डिसाइड कर लिया तुरंत हम खरीदें, इसको लेंगे, मतलब किराए पर लेंगे। ये किराया जहां हम रहते हैं 7,000 था, जो नया मकान था उससे कम अच्छा था वो 6,000 रुपए था, और इसका किराया 12,000, लेकिन अच्छा लग रहा था। So we decided that we'll take this. वो अभी 15-20 दिन में रेडी हो जाएगा। बट ये एक डिसीजन होने से, हैप्पी डिसीजन होने से फिर नॉर्मल रूटीन मेडिटेशन वापस आ गया। You were relaxed.
Plus there is one more thing which I which came to my mind, that from now onwards I want my institution to run separately and my home to run separately. अभी हमारा कंबाइंड है, जो बच्चे हमारे घर पे आते हैं, घर पे पढ़ाई करते हैं और घर पे हम लोग साथ में रहते भी हैं। But I wanted my institutions to run separate. This decision came only after this whole stress. ये थॉट पहले नहीं आ रहा था मुझे, बल्कि आ रहा था but it was not coming so clearly. तो इस बंदे ने कुछ ऐसी कॉमन सी चीजें बताई हैं, but he has made it so clear that अगर कोई बंदा उसको यूज करना चाहेगा उसको खट से पकड़ में आ जाएगी। <clears throat> जो मैं चैप्टर आपको पढ़ाना चाहता हूं उसका नाम है, this is called lecturing birds how to fly. Antifragility says every system is antifragile. What is the meaning of that? कि जब भी कोई चोट लगेगी सिस्टम को तो वो टेम्परली वो खराब हो जाएगा, बट अल्टीमेटली लॉन्ग टर्म में उसको ज्यादा फायदा होगा। जैसे टाइटैनिक ने अब तक कम से कम 6000 करोड़ लोगों की जान बचा रखी है। 2000 लोग मरे, लेकिन वो इसलिए मरे थे उनके पास इनफ लाइफ बोट्स नहीं थी। उसके बाद से मैंडेटरी हो गया, you have the best ship और बेस्ट स्टीमर और whatever the big ships, but you have to have equal number of life boats. Titanic में 2000 लोगों के बराबर नहीं थे। सो, उसने इतने हजारों लोगों की जानें बचा दी जितने भी एक्सीडेंट्स हुई। सो, एक बोट खत्म हुई, एक शिप खत्म हुई, but that made the whole system anti fragile and better. ऐसे ही हमारी बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम है। आप छोटा सा पोलियो का ड्रॉप देते हैं तो उस पोलियो के ड्रॉप से एक दिन के लिए, दो दिन के लिए हो सकता है बुखार आता हो बच्चे को। वो क्यों? क्योंकि बैक्टीरिया जाते हैं बॉडी में, और उसके बाद बैक्टीरियाज आपकी पूरी बॉडी को एंटीबॉडीज बना देते हैं अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर वायरस और bacteria. This is called anti fragility. तो he says <clears throat> there are two kinds of education system. One is the institutionalized education system जो आप जिसके थ्रू गुजर रहे हैं। इसमें ढेर सारा ड्रेनेज है, आप सुबह आते हैं, लेट आते हैं, कपड़े पहनना है, so many things into this. If, if a child really wants to study and is intelligent, you just give him books and he will study. जैसे कृष्णमूर्ति थे, उनको तीन चार स्कूलों में लेकर गए। जे कृष्णमूर्ति, he is one of the greatest philosopher of the world. तो कहीं पर एडमिशन नहीं मिला बिकॉज उनके हिसाब से वो आंसर नहीं लिख पा रहे थे। तो ये <clears throat> जो सोसाइटी उनको पाल रही थी, it was a very very rich society. So they ordered for good teachers to come at home and teach.
तो एक तरफ तो है जहां पर आप स्कूल्स में, इंस्टीट्यूशंस में, कॉलेजेस में घुसते हैं। Krishnamurti was not taught that way. Krishnamurti के लिए टीचर्स आते थे इंग्लिश के और बेसिक स्किल्स के, and they taught him. And once he learn how to read and understand English, he started writing his thoughts and he started reading books he loved. And slowly, now they have, he's not there anymore, but they have got best schools in the whole world. आठ अच्छे स्कूल्स हैं, उन्हीं में से एक स्कूल में मैं अपने बच्चे को डालना चाहता हूं। तो एक तरफ तो ये education है जहां पर आपको इंग्लिश, हिंदी, मैथ, science पढ़ाया जाता है और आपको नंबर दिए जाते हैं एंड you feel happy. एक, एक मैम थी वहां पर हल्द्वानी में, बोलती है मेरा बेटा बहुत जीनियस है लेकिन अब नंबर अच्छे पाता है लेकिन फिर पढ़ने का मन नहीं करता। क्यों? उसको लगता है नंबर तो टॉप तो कर लिया, अब और क्या करना। लेकिन <clears throat> और दूसरी तरफ की education है जहां पर you learn to from daily, you learn daily things which are required by your body and the mind. And he says institutionalized education is overrated. What is the meaning of that? Overrated मतलब? Overrated मतलब है कि किसी खास फिल्म के बारे में आपने सुना और उसको खूब फिल्म एड्स चल रहे हैं, ये चल रहे हैं, और आपने सोचा बहुत अच्छी पिक्चर होगी, आप पिक्चर देखने गए, आपको लगा बहुत बेकार पिक्चर है। ऐसे ही आपने <clears throat> आईआईटी पीएमटी कर लिया, एंट्रेंस हो गए, क्रॉस हो गए, then you go to the institutions and आप एक करोड़ रुपए कमाएंगे, बट ज्यादा नहीं कमा पा रहे हैं। क्योंकि अगर इतना, इतने ढेर सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, इतने एग्जाम्स हो रहे हैं, then children should be coming out and they should straight away become successful in life, but ऐसा होता नहीं है। In this chapter he says something else is more important and should be given more stress. वो लोग नहीं करेंगे आपके लिए, आपको खुद करना पड़ेगा। Consider the story of wheeled suitcase, ये हमने कल पढ़ा था, ठीक है। <clears throat> I carry a large wheeled suitcase mostly filled with books on almost all my travels. It is a heavy book that interests me when I travel always happen to be hardcover. मतलब मैं सॉफ्ट कॉपीज कंप्यूटर में लेके नहीं जाता हूं, मुझे सब हार्ड कवर बुक्स अच्छी लगती है, even I like that. In June 2012, I was rolling the generic heavy book-filled suitcase outside JFK International Terminal and looked at small wheels at the bottom of the case and metal handle at, that helps pull it. मतलब मेरे ब्रीफकेस के नीचे पहिए लगे थे। I suddenly remembered the days when I had to haul my book-stuffed luggage through a very same terminal with regular stops to rest and let the lactic acid flow out of my sore arms. मुझे अचानक याद आया कि इतने सालों से मैं यहां आ रहा हूं, लेकिन पहले ये पहिए नहीं होते थे, तो मेरे पसीना आता था, लैक्टिक एसिड मतलब पसीना, और मेरे हाथों में चोट पहुंचती थी। ठीक है, will continue this session. <clears throat> हम चाहेंगे कि आप इस तरह का फीडबैक ना दें, इससे अच्छा फीडबैक दें। इन्होंने लिखा है, sir I am very much thankful to you for your wonderful counselling, I am much influenced by your counselling, the very the way which you solve our problems is very appreciable. ये फीडबैक नहीं चाहिए मुझे, आप क्या समझे हैं वो चाहिए।
एक लाइन में, दो लाइन में, तीन लाइन में, चार लाइन में आज आपने क्या समरी इकट्ठा की है? ऐसा तो आप लिख, लिख करके रख लीजिए पचास साठ, हर बार आइए तो एक दे दिए सर रख लो, ठीक है। I want a feedback, if you want to me to continue, वो मेरा फूड है यार, वो मेरा, ठीक है, थैंक यू।